इसलिए उसको ने कहा कि जो आप नियम बदल सकते हैं कब तक, जब तक कि पेपर ना स्टार्ट हो, जब तक कि उसकी प्रक्रियाएं ना स्टार्ट हो, उससे पहले आप बदल सकते हैं, उसके बाद आप नहीं बदल सकते हैं। आप मालूम चला खेल स्टार्ट हो गया, बीच में नियम बदलेंगे तो वो नहीं हुआ, लेकिन यहां तो बीच का बात नहीं है, यहां तो खेल खत्म हो गया है। खत्म होने के बाद हम जीत रहे हैं और जीतते देखकर BPSC ने अपने नियम को चेंज कर दिया कि नहीं, अब भाषा अर्हता को हम नहीं मानेंगे। तो ऐसा कैसे हो सकता है? अगर मैं अतुल प्रसाद सर से यही पूछना चाहता हूं, सर क्या आपके परीक्षा में आप जिसमें अच्छा नंबर लाए हो, आप जिसमें अच्छा रैंक किए हो और उसी को रद्द कर दिया जाए कि इस, इस विषय को अब हम नहीं मानेंगे, तो क्या आप आज यहां होते जहां पद, जिस पद पे आप तैनात हैं? जय हिंद दोस्त, मैं आपका दोस्त सभाजीत, अंतर्राष्ट्रीय प्लेयर। दोस्त आप लोग को बता दें BPSC TRE 1.0 और 2.0 की भर्ती प्रक्रिया में क्या हो रही है, कोर्ट में क्या चल रहा है, उसके अलावा भर्ती प्रक्रिया में जो जांच हो रहा था फिंगरप्रिंट्स का, उसका क्या हुआ, अभी तक कितने लोग पकड़े गए और कितने लोग फरार हैं, इसके बारे में भी पूरी जानकारी देंगे। इसके अलावा अभी सबसे बड़ी न्यूज है, बिग अपडेट बता रहा हूं, सबसे बड़ी न्यूज है, कल की रा-, आधी रात की बात है। और जो हमारे बिहार के शिक्षा मंत्री हैं, इतने आवाज उठाने के बाद कल शिक्षा मंत्री को हटा दिया गया, उनके पद से हटा दिया गया है। और शिक्षा मंत्री को हटाने के बाद उनके जगह पे आलोक कुमार मेहता जी को शिक्षा मंत्री बनाया गया है। ये एक बिहार को ये जताता है अपने आप में ही कि कितनी बड़ी बिहार में धांधली हुई थी। TRE 1 में अभी तक मुजफ्फरपुर से टोटल 600 लोग पकड़े जा चुके हैं, जिसमें महिलाएं भी शामिल हैं। उसके अलावा अभी जो ताज़ा अपडेट है उसमें 40 लोग फरार चल रहे हैं, जिनको कारण बताओ तो नोटिस जारी किया गया है। सोचिए पूरे बिहार राज्य में कितने हैं। आपसे बता दूं, गया, उधर मधुबनी, हर जगह से, यहाँ तक के आपने देखा होगा भागलपुर से भी बहुत सारे अभ्यर्थियों को पकड़ा गया। अभी भागलपुर में काउंसलिंग जारी रहेगी, अभी भी उनकी सर्च अभियान जारी है कि ये कितने और पकड़े जाएंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि TRE 1 में जब डॉक्यूमेंट चेकिंग और फिंगरप्रिंट का दो-दो बार मिलान हुआ, जब उन्होंने पेपर दिया तब, उसके बाद दोबारा जब डॉक्यूमेंट चेकिंग में वेरीफाई के लिए गए थे तब, तब वहां पे भी मिलान हुआ, उसके बावजूद भी वहां से बच निकले और कुछ अभ्यर्थियों को वहां पे पकड़ा गया था। आपको भी याद होगा कि जिसपे लाइफ टाइम प्रतिबंध लगा दिया गया है कि वो BPSC का कोई भी पेपर नहीं दे पाएगा, यानी उस समय भी पकड़े गए थे, उसके बाद भी अभी भी निकल रहे हैं। इसके मतलब है कि कहीं ना कहीं आज BPSC TRE 1 में जो शिक्षा विभाग के अधिकारी हैं या जो BPSC के अधिकारी हैं, उनकी कहीं ना कहीं मिली भगत है। उच्च अधिकारियों को इनके पे जांच करनी चाहिए और इनके को फंसाने का कार्य किए और BPSC का नाम बदनाम करने का कार्य किए। आपको बता दें 2011 एसएससी की जो भर्ती हुई थी, मैं कोर्ट की बात ले चल रहा हूं अब आपको कि जो कोर्ट में हमारा मामला है सबसे बड़ी भाषा आर्ता को लेके, उसके बाद उर्दू और बांग्ला के जगह आपने हिंदी का पेपर दिया था उसको लेके, इससे हमने आपको बार बार वीडियो में भी बताया कि इससे साफ स्पष्ट होता है कि BPSC की पूरी पेपर कराने की तैयारी नहीं थी, और जब तैयारी नहीं थी, अधूरी तैयारी थी, तो उसको पेपर क्यों कराया गया, जिसमें आठ लाख अभ्यर्थियों ने पेपर दिया था और सात लाख अभ्यर्थियों का और साथ में बिहार के हर एक युवा की शिकायत है कि सात सौ पचास रुपये general, EWS, OBC, other state का जमा कराया गया था और एससी, एसटी, पीएच के लिए दो सौ रुपये फीस रखी गई थी। ये फीस क्यों जमा कराई जाती है? केवल इसलिए कि भर्ती को साफ और स्वच्छ कराया जा सके। इतनी बड़ी रकम के बाद भी अगर भर्ती साफ और स्वच्छ भर्ती नहीं हो पाती है तो ये बड़ी चिंतनीय बात है। और बिहार की इससे कहीं इसका जो व्यवहार है BPSC का वो धूमिल होता दिख रहा है। इसके अलावा आपको बता दें, कोर्ट में हमारा मसला सबसे बड़ा लड़ाई जो चल रहा है भाषा आर्ता को लेके दो हज़ार ग्यारह में हम आपको बता दें एसएससी के थ्रू अर्धसैनिक बलों की बम्पर भर्ती हुई थी, जिसमें कई सारे पदों को लेके और जो विज्ञापन चेंजिंग था उसको लेके क्वेश्चन उठे थे और बाद में सभी लोगों को सफल घोषित करके उनको ट्रेनिंग पे भेजा गया था। ये Allahabad high court, Haryana high court, आपके हर जगह लग, लगभग हर जगह ये केस हुआ था एसएससी वाला आपको याद होगा। उसके बाद दो हज़ार चौदह आरपीएफ वाला केस आपको याद होगा, जिसमें कि विज्ञापन में चेंजिंग करने और पूरी सीट को फुलफिल न करने के कारण कोर्ट में लड़के गए थे और उनकी भी जीत हुई। अभी दो हज़ार तेईस की बता रहा हूं, दो हज़ार तेईस लास्ट दिसंबर में लड़के ट्रेनिंग में गए। और रियल बात है, जब आप विज्ञापन में छेड़छाड़ करेंगे तो आपको इसका नतीजा देखने को मिलेगा। अभी एक इलाहाबाद न्यूज है जो कि इलाहाबाद हाईकोर्ट द्वारा फैसला दिया गया इलाहाबाद विश्वविद्यालय के लिए कि उसमें एक छात्रा को विज्ञापन के अनुरूप न लेके उसको बाहर किया जा रहा था, इसलिए उसको ने कहा कि जो आप नियम बदल सकते हैं कब तक, जब तक कि पेपर ना स्टार्ट हो, जब तक कि उसकी प्रक्रियाएं ना स्टार्ट हो, उससे पहले आप बदल सकते हैं, उसके बाद आप नहीं बदल सकते हैं। आप मालूम चला खेल स्टार्ट हो गया, बीच में नियम बदलेंगे तो वो नहीं होगा। लेकिन यहाँ तो बीच का बात नहीं है, यहाँ तो खेल खत्म हो गया है। खत्म होने के बाद हम जीत रहे हैं और जीतते देखकर BPSC ने अपने नियम को चेंज कर दिया कि नहीं, अब भाषा आर्ता को हम नहीं मानेंगे। तो ऐसा कैसे हो सकता है? अगर मैं अतुल प्रसाद सर से यही पूछना चाहता हूं, सर क्या आपके परीक्षा में आप जिसमें अच्छा नंबर लाए हो, आप जिसमें अच्छा रैंक किए हो और उसी को रद्द कर दिया जाए कि इस, इस विषय को अब हम नहीं मानेंगे, तो क्या आप आज यहां होते जहां पद, जिस पद पे आप तैनात हैं? अपने जगह को सोच के देखिए कि कितना हम लोग को ऊपर दर्द गुजर रहा है और कितने बड़ी बातें है। आपको बता दें, अतुल प्रसाद सर ने कहा था कि चौदह हजार कुछ सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी होगा, आपको उससे पहले हम बताते चले कि चौदह हजार कुछ सप्लीमेंट्री रिजल्ट तो जारी होने की दूर की बात है। यहाँ पे 20 जनवरी तक आपको पता है कि जो आपके थंब इंप्रेशन का वेरिफिकेशन और सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन फोटो मिलान हो रहा था वो बंद था। आज 21 तारीख के आज से स्टार्ट हो जाएगा। 18 जनवरी से चरण पूरक रिजल्ट में सफल 2772 अभ्यर्थियों को स्कूल आवंटित किया जाना आरंभ 18 जनवरी से स्टार्ट हो चुका है। अब आप देखिए, उन सबसे जाके पूछिए, उन शिक्षकों को जाके पूछिए जिन्होंने कहा था कि तीस हजार सप्लीमेंट्री रिजल्ट आएगा, उनसे क्वेश्चन करिए कि कहां तीस हजार सप्लीमेंट्री रिजल्ट आया, क्यों नहीं आया। केवल और केवल अपना धंधा बना के बैठने से ये नहीं होगा। मैंने आप लोगों को शुरुआत से कहा था, याद करिएगा, जाके पीछे का वीडियो पलट के भी देख लीजिएगा। मैंने शुरू से कहा था कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट एक छोटे रिजल्ट में जारी किया जाएगा। उसके अलावा जब तक भाषा अर्हता लागू नहीं होगा तब तक सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करने का मतलब है कि आपका एक से दो नंबर ही कम होगा, इससे अधिक नहीं कम होगा। और कितनों का कितना कम हुआ है आप लोगों को पता है, आपने देखा भी कि कितने नंबर किस विषय में कम हुए। तो क्या है, आप लोग ने सोचे कि हम सप्लीमेंट्री रिजल्ट में हो जाएंगे क्योंकि 10 नंबर कम है, 20 नंबर कम है, हम सप्लीमेंट्री रिजल्ट में हो जाएंगे। कैसे हो जाएंगे आप? नियम होता है, कानून होता है। हम BPSC का रिजल्ट देख के बता दिए। जब अतुल प्रसाद सर ने चौदह हजार की बात कही तो जब चौदह हजार नहीं आया तो अतुल प्रसाद सर भी दोषी हैं इसके कि आखिर वो मीडिया के सामने आके ऐसी बातें क्यों करते हैं। आज हमको शर्म आती है उन टीचरों पे जो अभी तेरह तारीख को नियुक्त प्रमाण पत्र लेने गए और उनसे राष्ट्रपति का नाम पूछ लिया गया, नहीं पता, उपराष्ट्रपति का नाम नहीं पता है, बिहार का शिक्षा मंत्री कौन है वो नहीं पता है, और BPSC आयोग के अध्यक्ष कौन है वो भी नहीं पता है, शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन है वो भी नहीं पता। तो ये पेपर क्या दिए, आप समझ सकते हैं। और मैं ये पूछना चाहता हूं, जो पटना गांधी मैदान में जिस लड़की ने कराटे सिखा रही थी उसका रिजल्ट आया, ये दिखाइए और मेरे साथ उसको पेपर में बैठाइए। मैं चैलेंज करता हूं, मेरे से अगर एक नंबर या दो नंबर भी कम भी होगी ना तो उसको आप सिलेक्शन कर लेना, लेकिन अगर दस नंबर से कम होती है तो उसको बाहर करना आपकी जिम्मेदारी है। किस आधार पर उसकी भर्ती हुई? इसलिए कि कभी वो मुख्यमंत्री रिवार्डेड है तो कहां जगह था BPSC के फॉर्म में कि मुख्यमंत्री रिवार्डेड का जगह भरा जा सकता है। मैं दो दो मुख्यमंत्री रिवार्डेड हूं। मैं छत्तीसगढ़ से रमन साहब से मुख्यमंत्री रिवार्डेड हूं, उत्तर प्रदेश मायावती जी द्वारा रिवार्ड से सम्मानित हूं। इससे बड़ा रिवार्ड और क्या हो सकता है।
मैं तीन बार का टाइटल ब्लैक बेल्ट हूं, प्रोफेशनल चैंपियन हूं, पांच साल लगातार प्रोफेशनल किक बॉक्सिंग चैंपियन रहा, बॉक्सिंग से लगातार चैंपियन रहा, लगातार मैंने अच्छे परफॉर्मेंस किए हैं यहां तक पहुंचने के लिए। और अंतर्राष्ट्रीय इसलिए नहीं लगता है, बड़ी मेहनत के बाद अंतर्राष्ट्रीय प्लेयर एक निकलता है और उसके साथ भी इतना बड़ा छल हो जाना एक बताता है कि हमारे ही राज्य में कितना बड़ा धोखाधड़ी है। तो हम तो दूसरे राज्यों से जाके मुख्यमंत्रियों से रिवार्ड लिए हैं। 2016 में जब छत्तीसगढ़ के रमन सिंह साहब मुख्यमंत्री हुआ करते थे, उस समय मेरा नेशनल चैंपियनशिप हुआ हुआ था और बेस्ट परफॉर्मेंस का रिवार्ड मेरे को दिया गया था कि 2000। आखिर क्यों क्यों ऐसे घपलेबाजियां हो रही हैं? कब तक कब तक लोग बर्दाश्त करेंगे? अब के के पाठक सर फिर से अपने जगह पे वापस आ गए हैं। इसकी आपसी आप लोग की मतभेद हो सकता है, मेरे को नहीं मतलब है, लेकिन के के पाठक साहब का ही then है कि ये दोबारा थंब इंप्रेशन चेकिंग स्टार्ट हुआ। हम लोग मानते हैं कि हम लोग ने वीडियो इतना दिया और इतना उन तक सूचनाएं पहुंचाई कि उन्होंने थंब इंप्रेशन स्टार्ट करवाया, जिसके कारण आज सभी पकड़े जा रहे हैं। याद होगा आपको, एकदम खुला चुनौती कर दिया था कि ये कैसे भी करके ये धांधली पकड़ी ना जाए और थंब इंप्रेशन जांच ना हो, लेकिन के के पाठक साहब झुके नहीं और इसकी जांच कराए और सही चीजें आपके और हमारे सामने है कि BPSC द्वारा भर्ती कितनी धांधली से ली गई। एक बिहार का सबसे बड़ा आयोग में इतनी बड़ी अगर धांधली हो सकती है तो आप सोचिए बिहार के अन्य जो सेंटर हैं, जो संस्थान हैं, उस पर कैसे हम भरोसा कर सकते हैं। कितनी बड़ी गड़बड़ी, इसके कारण आज पूरे बिहार में तौहीनी हो चुका है BPSC का। अभी BPSC के अतुल प्रसाद साहब आए सामने ये बताने की आखिर इतनी बड़ी धांधली कैसे हुई और इस परीक्षा को क्यों ना रद्द कर दिया जाए, और दोनों परीक्षाएं रद्द होनी चाहिए। अभी तो स्टार्ट खेल हुआ है, अभी तो बाकी है। 2.0 में भी इससे कम लोग नहीं पकड़े जाएंगे। हम आपको बता दें ये धांधली नहीं तो क्या है। और जो लड़ आपने रिजल्ट जारी कर दिया, उसके बाद जो meritlist में सबसे ऊपर लड़के थे वो छूट गए, आपने दोबारा रिजल्ट उनका जारी किया और बोला कि गलती बस छूट गए। ये कैसे हो सकता है गलती? BPSC से इतनी बड़ी गलती सोचा जा सकता है कि BPSC जो कि एक बिहार का माना जाना आयोग है, सबसे बड़ा आयोग है, उससे इतनी बड़ी गलती? तो ये कहीं ना कहीं धोखेबाजी है और इसके लिए अतुल प्रसाद सर को मीडिया के सामने आना होगा और बताना होगा कि इतनी बड़ी धांधली कैसे हुई, या मुख्यमंत्री साहब स्वयं आके बताएं या उप मुख्यमंत्री साहब आए जिन्होंने ये श्रेय लेने की कोशिश कर रहे हैं कि 5 लाख भर्तियां कराए।
पांच लाख में जो अनुदेशक थे उनको तो आपने उनतीस हजार तो उन्हीं को सीट दे दिया, कहाँ पांच पांच लाख कराए, उनको बाहर करिए। अनुदेशक को अनुदेशक के आधार पर लेके उनको परमानेंट राज्य कर्मचारी मानिए, और वो जो उनतीस हजार सीटें वो हम लोग से फुलफिल करिए। हम लोग मेहनत करके आगे आए हैं, हम लोग गलत हैं, नए युवा हैं, हम लोग गलत हैं, वो शिक्षक हैं, उनको आप छूट दे के भर्ती करो, या तो हमारे कंपटीशन के बराबर मिलाइए। ऐसा नहीं हो सकता है सर, आप लोग को समझना पड़ेगा, हम लोग के दर्द को समझना पड़ेगा। हम लोग किसी के खिलाफत नहीं जा रहे हैं, हम लोग केवल ये जानना चाहते हैं कि आखिर भर्ती प्रक्रिया में इतनी बड़ी धांधली हुई तक हुई कैसे, और BPSC से इतनी बड़ी चूक कैसे हो गई, और सरकार ने इस पर उंगली क्यों नहीं उठाया, और सरकार द्वारा इस भर्ती प्रक्रिया को रद्द क्यों नहीं किया गया। और मेरा क्वेश्चन केवल यही है कि आज एक ही।